मैं चाहता हूं एक बार Tejashwi जी मुख्यमंत्री बने, मैं कसम से चाहता हूं।
आप चाहते हैं?
रामविलास पासवान बिहार के भगवान हैं, लेकिन जो उनका बेटा है वो शैतानों की शरण में होकर शैतान है। समझ नहीं है? लोकतंत्र में इस देश का कर्णधार, इस देश के युवा को डंडा मारा जाता है। ये कौन सा लोकतंत्र है? किस संविधान में बाबा साहब ने कहा था कि अगर ये तुमसे तो देश का युवा, देश का गरीब, देश का नौजवान अगर आपसे रोजगार मारेंगे तो उसको डंडा मरवाना।
हिंदू धर्म
राजतंत्र के अंदर में भी अगर धर्माचार्य लोग कुछ कह देते थे तो राजा की गद्दी हिल जाती थी। मठाधीश लोगों को निकलना चाहिए, धर्म बचेगा तो वो लोगों का सम्मान बचेगा। राजतंत्र है ये, लोकतंत्र कहां से आ गया? लोकतंत्र होता तो मैं सत्रह दिन जेल रहता क्या? अरे वो क्या नचनिया बजनिया का आप नाम लेते हो, उसका छोड़िए ना, उसको क्या उसका
सांसद हैं और आप बोल रहे हैं नचनिया बजनिया।
किस चीज के संसद है? तो नचनिया नहीं है वो।
जमुई का सांसद है।
आप बोलिए कि chirag paswan नचनिया नहीं है। आप जमुई जिसने दो दो बार सांसद बनाया, दस साल से सांसद बनाया, उसको कहते हो कि जमुई सबसे पीछे, और फिर कहते हो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। अरे तुम पहले जमुई को फर्स्ट करो। मेंस क्रीम का परफ्यूम लगाकर और कहोगे कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। ये जो संसद और विधानसभाओं में बुजुर्ग बैठे हैं, ये इस देश के लिए बोझ है, पाप है, शैतान है।
देश का प्रधानमंत्री उद्घाटन कर रहे हैं, इससे आप खुश नहीं हैं?
अरे युवा राम का उद्घाटन आप बुढ़वा प्रधानमंत्री से कैसे करा सकते हैं? युवा करें ना।
मतलब मोदी जी बूढ़ा हो गए हैं आपके कहने का मतलब है।
अब वो आप लोग बोलिए, वो मैं नहीं बोलूंगा। मैं तो भैया इनसे बड़ा डरता हूं, क्योंकि शैतानी शक्तियों से तो सब लोग लड़ते हैं।
हम्म। मतलब लोकतंत्र में आप डर रहे हैं?
राजतंत्र है ये, लोकतंत्र कहां से आ गया? लोकतंत्र होता तो मैं सत्रह दिन जेल रहता क्या?
अच्छा।
मैं तो राम जी के वंश में रहा और कृष्ण जी की तरह जेल काटा, आप समझ जाइए।
हम्म।
तो मेरे अंदर तो यादव भी है और मेरे अंदर राजपूत भी है, दोनों मिक्स हो गया है मेरे अंदर।
हम्म।
तो इसीलिए मैं इन शैतानों की बात नहीं करता हूं। मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि आज भगवान राम की जो मूर्ति है वो युवा मूर्ति स्थापित होगी, और युवा मूर्ति को कोई बुजुर्ग स्पर्श करेगा तो इससे उनके मन को दुख होगा।
चारों दिशा के शंकराचार्य भी इस बात का विरोध कर रहे हैं, उसके बावजूद भी बीजेपी सरकार को कोई असर नहीं पड़ रहा है। क्या कहेंगे?
क्या फर्क पड़ रहा है शंकराचार्य लोगों का? वो सब लोगों का मठ में सब बोल रहे हैं, मठ से निकलबे नहीं कर रहे हैं।
भाई मंदिर मस्जिद
ठंडा लग रहा है क्या उन लोगों को? मठाधीश लोगों को निकलना चाहिए। धर्म बचेगा तो वो लोगों का सम्मान बचेगा। हम लोग तो नमन करते हैं आदरणीय शंकराचार्य जी को, लेकिन धर्म बचेगा तो उन लोगों की महत्वता बचेगी।
मतलब हिंदू धर्म
राजतंत्र के अंदर में भी अगर धर्माचार्य लोग कुछ कह देते थे तो राजा की गद्दी हिल जाती थी, और आज इस लोकतंत्र में इतने बड़े बड़े धर्माचार्य लोग कह रहे हैं, लेकिन सरकार को कुछ सुनाई नहीं दे रहा। इसको लोकतंत्र कहती हैं आप?
लोकतंत्र में इस देश का कर्णधार, इस देश के युवा को डंडा मारा जाता है। ये कौन सा लोकतंत्र है? किस संविधान में बाबा साहब ने कहा था कि अगर ये तुमसे तो देश का युवा, देश का गरीब, देश का नौजवान अगर आपसे रोजगार मारेंगे तो उसको डंडा मरवाना?
आप जिस युवा की बात कर रहे हैं वही झंडा भी ढोते हैं, उसी लोकतंत्र वाले सरकार का।
नहीं, कौन झंडा ढोता है? मैं युवा नहीं हूं क्या?
कौन नहीं कैसे ढोता है?
मैं युवा हूं या नहीं?
नहीं ढोता है तो फिर इतनी भीड़ कहाँ, इतनी भीड़ कहाँ से आती है?
मैं युवा हूं नहीं। अच्छा हुआ मैं बोल पा रहा हूं, मैं युवा हूं, मेरी दाढ़ी मोछे कम है तो मैं युवा दिख रहा हूं। हम युवा क्रांतिकारी हैं। इस देश को जब जब जरूरत पड़ी है, हमारे खून के बलिदान से इस देश को आजादी मिली है। इस देश के युवाओं को झंडा ढोने वाला मत कहिए। इस देश का युवा, देश का सीमा पर रहने वाला युवा, इस देश का सबसे सिरमौर है, तिलक है। और देश के बुजुर्ग जो संसद में बैठे हैं, दूसरे बुजुर्ग नहीं, हमारे किसान माता पिता तो इस देश के लिए काम कर रहे हैं, मेहनत करते हैं, इस ठंड में भी खेतों में, लेकिन ये जो संसद और विधानसभाओं में बुजुर्ग बैठे हैं, ये इस देश के लिए बोझ है, पाप है, शैतान है, क्योंकि इन्होंने देश के युवाओं का भविष्य खराब कर दिया है। और ये राम के लोग नहीं हैं, ये शैतान के लोग हैं, और इन शैतान के लोगों से हम राम के लोग लड़ेंगे।
बिहार में नौकरियाँ बांटी जा रही है प्रसाद की तरह, क्या कहेंगे?
अब अभी तक हमको वो प्रसाद तो नहीं मिला।
तो आपको नहीं मिला, दो लाख प्लस लोगों को मिला तो कहीं ना कहीं मिला ना।
अब वो जो प्रसाद बटा है, अब जिस दिन हम लोगों को भी उस प्रसाद का थोड़ा अंश मिलेगा हम लोग देखेंगे, अभी नहीं मिला। सच ये
हाँ तो आप भी तैयारी करिए, आप भी जाइए, एग्जाम दीजिए, आपको भी मिल सकता है।
मैं तो दिल से एक बात बताता हूं, और ये मैं अपने मन से कहना चाहता हूं, मैं चाहता हूं एक बार तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बने।
हम्म। हम्म। आप चाहते हैं?
मैं कसम से चाहता हूं, मैं दिल से चाहता हूं कि एक बार तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बने बिहार के।
अच्छा। अच्छा, एक बात बताइए, आप मांझी जी के पार्टी में हैं, तेजस्वी को मुख्यमंत्री बना रहे हैं, फिर नाराज हो जाएँगे मांझी जी आपसे?
अरे एक बार मौका मिलना चाहिए ना उनको, मिले तो भाई।
मिलना चाहिए,
कल की डेट में ये भी ना रहे कि उनके अंदर भी क्यों, क्या पता वो सच में बिहार बदल, पार्टी छोड़िए, पार्टी आती है आए, ना आती हो ना आए, हम लोगों को रहे साथ ना रहे, लेकिन अगर तेजस्वी जी के अंदर एक विजन है, एक संकल्प है, एक विचार है, एक लक्ष्य है, देश में कुछ करने का चाहते हैं, तो एक मौका तो मिलना चाहिए।
एक मौका देना।
यही न्याय है, यही न्याय है। आप अगर वो चाहते हैं कि वो उनके अंदर कोई ऐसा प्लान है कि 10 20 लाख 50 लाख युवाओं को रोजगार मिल सकता है, तो एक बार युवा को मौका देना चाहिए। मैं चाहता हूं कि वो मुख्यमंत्री बने, और वो जिस दिन इस संकल्प के साथ आगे निकल जाएँगे, बिहार में अगर कोई सबसे पहले उनका झंडा लेकर निकलेगा तो हम लोग निकलेंगे। वो अपने इस संकल्प के लिए आगे निकले।
फिलहाल साल भर की कार्यकारिणी से कितना संतुष्ट हैं जब से वो उप मुख्यमंत्री बने हैं, लगातार स्वास्थ्य विभाग से लेकर हर क्षेत्र में सही?
नहीं, मैं देख रहा हूं, देखिए स्वास्थ्य वाले में तो वो औचक निरीक्षण करते हैं, हालाँकि उनके उनके ऊपर एक बहुत बड़ा केंद्र का दबाव है, बहुत सारी चीजें हैं। युवा हैं, हम लोगों के भाई हैं, और हम लोग बहुत खुश हैं एक साल में। लेकिन दिल से बताऊँ तो दुखी इसलिए हूं क्योंकि हकीकत में उनको मुख्यमंत्री बनना चाहिए। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, मैं यादव नहीं हूं इसलिए, वरना अभी कोई कह देगा आपके चैनल में कि यो यादव है क्या। भैया मैं तो राजपूत हूं, मैं कह रहा हूं एक बार मुख्यमंत्री बने।
गालियां पड़ेगी आपको?
तो गाली देने से क्या होता है? राम राम जी को तो इतना लोगों ने अच्छा भी कहा बुरा भी कहा, तो राम का चरित्र हनन हो गया क्या? एक बार मौका मिल जाना चाहिए। बाकी वो भी युवा है, खूबसूरत युवा है, और बिहार में सब डिप्टी सीएमओ और सीएमओ में सबसे खूबसूरत ही है, तो हम लोगों को तो खुशी होगी कि सुंदर बिहार के अंदर सुंदर युवा मुख्यमंत्री बने।
आप बोल रहे हैं इधर और लोग बोल रहे हैं chirag paswan खूबसूरत हैं।
अरे वो क्या नचनिया बजनिया का आप नाम लेते हो, उसका छोड़िए ना उसको, क्या उसका
सांसद हैं और आप बोल रहे हैं नचनिया बजनिया।
किस चीज के सांसद है? तो नचनिया नहीं है वो।
जमुई का सांसद है
आप बोलिए कि chirag paswan नचनिया नहीं है,
वो, तो खुद को सांसद मान रहे हैं ना।
नचनिया है कि नहीं है?
नचनिया थे, अभी तो सांसद हैं ना।
अरे नाचने वाले हैं कि नहीं है?
हाँ थे, अभी तो सांसद हैं।
तो नाचते थे कि नहीं थे?
हाँ नाचते थे बिल्कुल नाचते।
तो नाचते थे तो फिर क्यों ऐसा बात है?
तो संसद में सब नचनिया बजनिया को क्यों बैठाया जाता है?
नाचना कोई बुरा बात है क्या?
नहीं नहीं, संसद में फिर फिर क्यों बैठाया जाता है सब लोगों को संसद भवन में?
नाचना कोई बुरा बात है? किसमें? सांसद में वो नहीं बैठे, आदरणीय भगवान श्री राम विलास पासवान जी के वजह से वो बैठे हैं। रामविलास पासवान जी जो थे वो भगवान थे, बिहार के भगवान है वो। आप समझिए, रामविलास पासवान बिहार के भगवान है, लेकिन जो उनका बेटा है वो शैतानों की शरण में होकर शैतान है। समझ नहीं है? जमुई में काम नहीं करेंगे और बिहार में गमछा डाल के और नाचेंगे। बिहार को फर्स्ट बनाना है और जमुई के जनता ने दो दो बार चुनाव जिताया तो उसको आज लास्ट बना दिया। आप जमुई के अंदर में रिकॉर्ड्स देखिए, स्टेट क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के अनुसार जमुई में अपराध बहुत है। स्टेट के अंदर में माल न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट के अनुसार बिहार के जमुई में कुपोषण बहुत है। स्टेट के अंदर में बेरोजगारी के दर में जमुई सबसे पीछे है। आप जमुई जिसने दो दो बार सांसद बनाया, दस साल से सांसद बनाया, उसको कहते हो कि जमुई सबसे पीछे, और फिर कहते हो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। अरे तुम पहले जमुई को फर्स्ट करो, जमुई के गांव को अच्छा करो। मैं बता रहा हूं, आप किसी दिन हम लोगों का डिबेट करा दीजिएगा।
दलितों के नेता है वो।
वो दलितों के नेता है।
हाँ, ऐसा हम नहीं, लोग कहते हैं।
राम जी को जब सबसे ज्यादा प्रिय कौन थी? सबरी मां।
हम्म।
वो दलितों के नेता नहीं है, वो दलितों के मीडिएटर टाइप है। आज दोनों चाचा भतीजा सोच रहे हैं कि कैसे आधा रोटी तू खा भतीजा और आधा रोटी हमको खाने दे, और दोनों का परिवार चलता रहे। लेकिन हम जैसा युवा, हम हम सांसद विधायक बनने नहीं आए। ये बिहार माँ है हमारी, और इस बिहार को अगर कोई छलने की बात करेगा तो हम लड़ेंगे नहीं।
Who is chirag paswan? 2014 से पहले chirag paswan कहाँ थे? लंदन का क्रीम लगाकर और बिहार को कहोगे बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, है मेंस क्रीम का परफ्यूम लगाकर और कहोगे कि बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। बिहार के खेत में जाओ, बिहार के गोबर का इत्तर लगाओ, तब ना बिहार फर्स्ट बिहारी होगा। मेरे पिता के पास चलिए, आज वो खेत में बैठते हैं, उनके शरीर से गोबर का खुशबू आता है, लेकिन वो मिट्टी का खुशबू है, वो गोबर का खुशबू नहीं, वो मिट्टी का खुशबू है। इनके शरीर के पास जाइए, लंदन बेरी क्रीम का खुशबू आता है, और ये कहते हैं बिहार को फर्स्ट बनाएंगे। बिहार को लूटना चाहते हो? आज एक लालू प्रसाद यादव जो बेचारा गरीब खेतों खलियानों में काम करने वाला, गाय भैंस चराने वाला, उसको मुख्यमंत्री क्या रह गया, आज उसको पूरा देश के अंदर में इतना उसका नाम खराब करने की कोशिश करते हो। कितना गलत है ये। देश को बहुत ज़रूरत है ऐसे नेताओं की। देश में लालू प्रसाद दोबारा नहीं आएंगे, देश के अंदर मुलायम सिंह यादव दोबारा नहीं आएंगे, देश के अंदर वीर कुंवर सिंह नहीं आएंगे, देश के अंदर कर्पूरी ठाकुर नहीं आएंगे, देश के अंदर दोबारा जगदेव प्रसाद नहीं आएंगे। लेकिन उनके विचारों को फैलाने वाले, उनके वंश के हम लोग वंशज आएंगे। और हमें सांसद और विधायक नहीं बनना है, हमें हमारा बिहार फर्स्ट करना है, हमें बिहार को आगे लेकर जाना है। हम ऐसा नहीं है कि 10 साल से जमुई की जनता को धोखा देंगे और उसके बाद कहेंगे कि अब मैं मुख्यमंत्री बनूंगा। अगर भगवान श्री राम, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का नाम chirag paswan की तरफ से हटा दिया जाए तो क्या वैल्यू है उनकी, बताइए। कितने पढ़े लिखे हैं chirag paswan?
वो तो बोल रहे हैं बिहार के सबसे पढ़े लिखे नेता हैं हम।
वो सबसे पढ़े लिखे नेता हैं, हैं?
हाँ, वो कह रहे हैं।
बिहार के अंदर आज की डेट में कुपोषण का दर कितना है उनसे पूछ लीजिएगा, उनको ये सब नहीं पता। उन्हें तो पता है भाई दलितों के अंदर में वो दलित समाज जो उनको प्यार भी करता है, इसलिए क्योंकि चलिए एक युवा नौजवान है, ठीक है, लेकिन आपको जमुई की जनता ने तो दो दो बार प्यार किया, आपने वहां के लिए क्या किया? जमुई के लोगों को सही मायने में वहां एक अच्छा अस्पताल नहीं दे पाई है, कितना दुख होता है। और मैं तो अध्यक्ष रहा दिल्ली में, हम लोग तो साथ में काम किए हैं, हम लोगों का इसी चीज पे मतभेद होते हुए मैंने इस्तीफा दिया था। <coughs> देश बचना चाहिए, बिहार बचना चाहिए, हम लोग आए जाएं रहें ना रहें, इससे कोई फर्क नहीं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ राजन सिंह थे जो लगातार अपनी बातों से लोगों को जगाने का प्रयास करते हैं और ram mandir को लेकर इनकी क्या कुछ बातें थी वो आपने सुनी। और इसके साथ ही बिहार में चल रहे राजनीति को लेकर इन्होंने साफ तौर पे कहा कि tejashwi yadav एक युवा नेता हैं और उनको एक मौका बिहार में ज़रूर देना चाहिए। काम करने की बात देखी जाएगी कि देने के बाद वो कैसा काम कर पाते हैं, लेकिन जिस प्रकार से एक सालों से उनकी कार्यकारिणी रही है उस हिसाब से एक बार मौका देना तो बनता है। बाकी इन सभी बातों पर आप क्या राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप देख रहे थे Live Long News, मैं आपके साथ खुशबू रहे।